राम राम किसान भाइयों। <clears throat> किसान भाइयों, मैं आपको आज एक जो विशेष प्रकार की मक्खी होती है, जिसे देसी भाषा में डांसी बोलते हैं, उसके बारे में जानकारी देना चाहता हूँ। जब ये <clears throat> मक्खी फल पर बैठकर डंक मारती है तो फल कहीं पर कहीं पर तो फल टेढ़े होने लगते हैं, कहीं पर वहीं पर सड़न गलन पैदा होकर कीड़ा पैदा होने लगते हैं, कभी कभी फल टेढ़ा होने लगता है। तो इन सभी समस्याओं से निजात पाने के लिए किसान भाइयों, आपको जो है मार्केट में इसकी एक दवा आती है जो टाटा कंपनी की आशा टाप के नाम से आती है। किसान भाइयों, चैनल पर आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ, यदि हमारे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो शेयर, सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें। किसान भाइयों, तो इसके बाद में जो आशा टाफ आता है टाटा कंपनी का, वो आप ला सकते हैं और उसके छिड़काव से आप जो है ऐसी समस्या से निजात पा सकते हैं। किसान भाइयों, जो टाटा कंपनी का आशा टाप होता है उसमें एसीफेट पचहत्तर परसेंट एस पी होता है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं टाटा कंपनी का आशा टाफ। आप दो से ढाई ग्राम प्रति लीटर के हिसाब से आप घोल बनाकर इसका छिड़काव कर सकते हैं। यदि आपका सौ ग्राम का पैक है तो आप तीन टंकी पानी जो कि पंद्रह लीटर वाली होती है उससे बड़े आराम से आप तीन टंकी पानी में घोल बनाकर आप छिड़काव कर सकते हैं। यानी कि पैंतालीस से पचास लीटर पानी के लिए यह पर्याप्त होती है, जिससे इसके छिड़काव से वो विशेष प्रकार की मक्खी मर जाती है, नष्ट हो जाती है और आपकी फसल सुरक्षित हो जाती है। फिर उसके बाद में इस मक्खी को, विशेष प्रकार की जो मक्खी होती है हमारे फसलों के फलों को नुकसान पहुंचाती है, इसको नष्ट करने के लिए आप ये लांसर गोल्ड जो कि यूपीएल कंपनी का आता है आप ला सकते हैं, जिसमें एसीफेट और इमिडाक्लोप्रिड दोनों का मिश्रण होता है। आप डेढ़ से दो ग्राम प्रति लीटर के हिसाब से आप इसका घोल बनाकर छिड़काव कर सकते हैं, जिससे कि आपकी जो वो मक्खी है वो नष्ट हो जाएगी। मक्खी के बैठने से मक्खी वहाँ पर जो है गंदगी होती है और कीड़े पड़ जाते हैं, या फिर जो फसलों की जो फसलों की जो छोटी वाली, जैसे फसलों की जो छोटे से फल होते हैं लगने लगते हैं, वह मरने लगते हैं या इनके डंक मारने से फल जो है टेढ़ा होने लगता है। तो ऐसी समस्या से निजात पाने के लिए आप यदि आपको सर्वप्रथम टाटा कंपनी का आशा टाफ लाइए और उसके बाद में लांसर गोल्ड लाइए, इस का प्रयोग करके आप अपनी फसल को सुरक्षित कर सकते हैं। धन्यवाद किसान।